जय हिंद, एक बार फिर से स्वागत है इस नए वीडियो पे। इस वीडियो के माध्यम से जो आप लोगों के कमेंट है मैंने नोट डाउन किए हैं मैक्सिमम, और आप लोगों के उस कमेंट का जवाब दिया जाएगा, ठीक है। और इसी प्रकार से आप लोगों को अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में करना है और मैं नोट डाउन करूंगा और जानकारी लेकर के आप लोगों तक वो जानकारी पहुंचाने का प्रयास करूंगा। सबसे पहले जो जानकारी है उसे बताने से पहले मैं आपको बता दूं, हमारे चैनल पे दो तरह के गिवअवे चल रहा है। एक तो B A B S C B com session 2024 के 28 वाले कैंडिडेट जिसका सेमेस्टर वन का एग्जाम होने वाले हैं और वो एडमिशन भी अभी अभी लिए हैं, तो उनके लिए 1000 कैंडिडेट का free of cost guess paper announce किया गया है। तो जैसे ही 1000 कैंडिडेट का फॉर्म फिलअप हो जाएगा तो अनाउंस कर दिया जाएगा आपका रिजल्ट। तो उसे लेने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है गिवअवे का, तो उस फॉर्म को फिलअप अवश्य कर दें, ठीक है। और जैसे ही ग्यारह एक हज़ार कैंडिडेट हो जाएगा मैं आप लोगों तक अपडेट दे दूंगा कि आप लोगों का गिवअवे अनाउंस हो चुका है, आप लोगों के घर तक फ्री ऑफ कॉस्ट भेज दिया जाएगा, ठीक है। दूसरा पार्ट थ्री वाला कैंडिडेट, तो पार्ट थ्री वाला में पचास ही था, तो उसीलिए वो पचास कैंडिडेट हो चुका है, उसका रिजल्ट एक से दो दिन में अनाउंस कर दिया जाएगा कि किसको मिलेगा किसको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो एक से दो दिन वेट करें। आ, सबसे पहला इंफॉर्मेशन है कि पीजी एडमिशन को लेकर के फिर से डेट जारी किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। तो सबसे पहली बात, पीजी एडमिशन को लेकर के जो लोग फॉर्म फिलअप नहीं किए हैं, तो स्पॉट एडमिशन जब होता है ना तब सीट बचता है, तो उस वक्त विश्वविद्यालय के द्वारा ये डेट दिया जाता है कि जो लोग नए हैं या जो अप्लाई नहीं किए हैं और जो कर लिए हैं, जिस कॉलेज में सीट है वो अपना जा कर के एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। और जो लोग अप्लाई पहले से ही कर चुके हैं तो उसका फिर से अप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ती है, लेकिन जो लोग नहीं किए रहते हैं उसको अप्लाई करने की जरूरत पड़ती है। उसके बाद जिस कॉलेज में सीट रहता है उसमें जाकर के एडमिशन लेते हैं, अर्थात स्पॉट एडमिशन तक आप लोगों को रुकना है, डेट दिया जाता है। प्रोविजनल लिस्ट में नाम नहीं है इस वाला पीजी वाला में, तो क्या करें भाई, घबराना नहीं है, होगा नाम आप लोगों का, लेकिन आप लोग ढूंढते ढूंढते रह जाइएगा क्योंकि पीडीएफ फाइल है ना, और सर्च करते रहिएगा। सभी कितना बड़ा पीडीएफ फाइल था, पंद्रह सौ से ऊपर का पेज था, तो उसमें ढूंढते ढूंढते परेशान हो जाइएगा तो पर भी नहीं मिल पाता है। इसीलिए घबराना नहीं है आप लोगों को, नाम आए और नहीं आए, आप अपना यूजर आईडी और पासवर्ड के सहायता से यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पे चेक करिए कि आपका सभी चीज़ सही सलामत है, तो है तो है, आप लोगों का नाम आएगा, ठीक है। आप उस लिस्ट के भरोसे नहीं रहिए, first list, second list, third list आएगा ना तो उसमें आपका नाम आ, किसी न किसी लिस्ट में रहेगा, उसके हिसाब से एडमिशन होता है, ठीक है। और इसके बाद है पीजी प्रोविजनल Certificate में चलो ये तो हो गया है प्रोविजनल लिस्ट वाला, इसके बाद Certificate वाला नहीं है ये। उन्नीस से बाईस वाले कैंडिडेट को प्रोविजनल Certificate मूल प्रमाण पत्र लेना है, कहाँ जाएगा? देखिए प्रोविजनल Certificate आपके कॉलेज में पहुंच गया होगा और हमारे हिसाब से मूल प्रमाण पत्र अगर आपका नहीं पहुंचा है कॉलेज में तो पहले कॉलेज आप जाइए, अगर नहीं पहुंचा है तभी आपको यूनिवर्सिटी जाना है, मूल प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई कर देना है। वैसे प्रोविजनल Certificate मिल गया है तो इससे आप काम चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आप परेशान नहीं होना है। जरूरत है तो आपको मूल प्रमाण पत्र की जरूरत है तो लीजिए, नहीं तो प्रोविजनल Certificate है उसी से काम चलाइए। पार्ट थ्री में एडमिशन कब होंगे, ये है बाईस से पच्चीस वाला का कमेंट, और बाईस से पच्चीस वाला में ही पार्ट थ्री में एग्जाम फॉर्म फिलअप कब से होंगे, ये भी कमेंट है। तो एडमिशन कुछ कॉलेज में हो चुका है और कुछ में नहीं हुआ है, तो जिसका हो गया हो वो निफिक्र रहे, जिसका नहीं हुआ है वो घबराए भी नहीं, ठीक है। जब पार्ट थ्री के फॉर्म फिलअप होता है ना, उस वक्त तक आप लोगों के एडमिशन ले लिए जाते हैं कॉलेज के माध्यम से। तो आप लोग एग्जामिनेशन फॉर्म का इंतजार करें। कब भराएगा? तो एग्जामिनेशन फॉर्म 2025 में ही भराएगा, अभी आप लोगों का कोई चांस नहीं है। पार्ट टू का रिजल्ट, ये ज़्यादा कमेंट आता है क्योंकि आ, ये भी ट्रेंडिंग टॉपिक है। तो पार्ट टू के रिजल्ट के बारे में मैंने पहले भी जानकारी आप लोगों को दे दी है कि परीक्षा नियंत्रक महोदय बताए हैं कि दुर्गा पूजा के बाद और 15 और 20 अक्टूबर के बीच में आप लोगों का रिजल्ट जारी करेंगे। आ, सेशन 21 से 24 वाला हो गया है। अब 21 से 24 वाला में क्या है कि कुछ कैंडिडेट परीक्षा दिए हैं, उसका प्रैक्टिकल हो या थ्योरी हो, उसमें एब्सेंट कर दिया है। तो मैंने आप लोगों को पहले ही बताया कि अगर आपको एब्सेंट कर दिया है, आप परीक्षा दिए हैं, तब आप लोगों को सबसे पहले जहां परीक्षा दिए थे वहां से मेमो लेना है। मेमो लेने का प्रोसेस है, पहले अपने कॉलेज पे जाना है, उसके बाद वहां पे मेमो के लिए एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप लिखना है और अपने प्रधानाचार्य महोदय से वेरीफाई करा लेना है। उसके बाद जहां सेंटर है वहां पे जाना है और ये एप्लीकेशन दिखाइएगा, वो मेमो निकाल करके देंगे और आप उस मेमो को लेकर और सभी डॉक्यूमेंट को लेकर के यूनिवर्सिटी जाइएगा, वहाँ पे डाटा विभाग में जमा कर दीजिएगा, जहाँ जमा करने के लिए बोलेगा वहाँ पे जमा कर देना है और आपका 10 से 15 दिन में ठीक हो जाएगा। तो ये हुआ आपके एब्सेंट वाले का, ठीक है। पार्ट थ्री में आ, आप लोगों को जानकारी मिल गया है और जिसका है वो मैं आपको बता दिया हूँ। प्रोविजनल Certificate और Marksheet पार्ट थ्री का, ठीक है, ये बता रहा है पार्ट थ्री का प्रोविजनल Certificate और Marksheet कैसे मिलेगा। देखिए इस बार के जो भी पार्ट थ्री वाले कैंडिडेट होंगे सभी का प्रोविजनल Certificate और Marksheet कॉलेज में भेज दिया गया है, आप कॉलेज से ले सकते हैं। ये चीज़ आप लोगों को याद रखना है। और अगर आपको आ, कोई चीज़ ठीक कराना है तो आप यूनिवर्सिटी के माध्यम से ही ठीक करा सकते हैं। तो ये रहा। और आप लोगों को क्या जवाब कमेंट में चाहिए वो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा।
सॉरी वीडियो के माध्यम से चाहिए वो कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं जानकारी इकट्ठा करके आप लोगों को बताऊंगा। बीएड वाले के लिए मैंने बता दिए हैं कि आप लोगों को सोमवार तक वेट करना है, जानकारी आप लोगों को दे दिया जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।